स्वागत है आप सभी का मोटिवेशनल कहानियों में आज की इस कहानी का शीर्षक है हताशा और निराशा एक बार एक लड़का था बहुत निराश और हताश एक बार वह एक माहत्मा से मिला उसने माहत्मा जी से कहा कि मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं होता जो भी मैं सोचता हूँ उसका उल्टा ही होता है मैंने सोचा जब नौकरी लग जाएगी तो अपने पिताजी को एक अच्छी गाड़ी दूँगा नौकरी तो लग गई परन्तु इतने पैसे नहीं मिलते कि गाड़ी ला सको मैंने सोचा बीबी वच्चों को बाहर गुमाऊंगा उन्हें बहुत मोज करवाऊंगा मगर वो भी ना हो सका महत्मा जी उसे लेकर एक बगीचे में गए जहां बहुत सारे सुन्दर फूल लगे थे वहाँ जाकर महत्मा जी ने कहा कि तुम्हें बगीचे में से किसी एक फूल को लेके आना है जो तुम्हें सबसे सुन्दर लगता है मगर एक सर्थ है वह यह है कि फूल को तुम्हें पीछे हट कर नहीं तोड़ना है मतलब एक बार वहाँ से निकल गए तो आगे ही बढ़ना है पीछे नहीं आ सकते लड़का एक कोने से फूल चुनने चल दिया उसे बहुत सुन्दर फूल दिखाई दे रहे थे लेकिन लड़का ये सोचकर आगे बढ़ता चला गया कि इससे भी बढ़िया फूल आगे होगा तो उसे तोड़ दूँगा लड़के ने अभी तक कोई फूल नहीं तोड़ा जबकि अब कुछ ही फूल बाकी थे और वह भी सुके हुए लड़के के पास अब कोई विलकल्ब नहीं था क्योंकि अब वह सर्थ के मताबित पीछे छुटे फूलों को नहीं तोड़ सकता था लड़के के पास अब एक ही विलकल्ब था इन सुके फूलों में से ही किसी एक को तोड़ना लड़का एक सूका फूल लेकर महात्मा के पास पहुँचा महात्मा सूका फूल देखकर बोले कि बगीचे में इतने सुन्दर फूल थे मगर तुम एक सूका फूल तोड़कर लाए हो लड़का बोला महात्मा जी बगीचे में मुझे भी बहुत सुन्दर फूल मिले थे लेकिन अच्छे फूल की चाह में मैं वे सारे फूल को पीछे छोड़ता चला गया फिर बाद में सुके फूल ही मिले उनमें से मैं एकले आया महत्मा जी लड़के को बगीचे में ले गए और बोले यह जो बगीचा है यह तुमारा जीवन है जो सुन्दर फूल है वह तुमारी खुशिया है इतने सुन्दर फूलों से तुमारा जीवन भरा है फिर भी तुम और बहतर की चाह में जीवन में खुशी ले नहीं पा रहे हो तुम्हारे माता पिता को खुशी अच्छी गाड़ी से नहीं अभी तु तुम्हारे साथ बैठने से और बात करने से मिलती है अपने परिवार के साथ समय बिताए उनकी देखबाल करे यही सच्छी खुशी है दोस्तों इनसान हमेशा और अच्छे के लिए सोचता है और ऐसा सोचना अच्छा भी है लेकिन बहतर की चाह में अपने वर्तमान की छोटी छोटी खुशी को भी नहीं जी पाता हमेशा अधिक धन की लालच में हम हमेशा हमारे सुन्दर बगिचे में आगे निकल जाते हैं और आंत में बच्चते हैं सुके फूल इसलिए वर्तमान में जी भरके जी धन्यवाद